नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Ravi पर। फ्रेंड्स, काफ़ी समय बाद हमारी एक वीडियो आ रही है जो कि एक इम्पोर्टेंट वीडियो है आपके किसी भी एग्जाम के लिए। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम प्रमुख सूचकांक इंडेक्स को पढ़ेंगे। दोस्तों, जितने भी दोस्तों 2023 में सूचकांक रिलीज हुए हैं, इंडेक्स रिलीज हुए हैं, उन सभी को दोस्तों हम इस क्लास में पढ़ने वाले हैं। विश्व में दोस्तों भारत की क्या रैंक है, ठीक है, किस सूचकांक में क्या इंडेक्स है, ठीक है, तो वह सभी हम पढ़ेंगे। आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। I hope आपको ये क्लास पसंद आएगी और आपके किसी भी एग्जाम के लिए दोस्तों ये क्लास इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो चलिएगा शुरू करते हैं आज के अपने इस क्लास को, जिसका पहला क्वेश्चन रहेगा कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी एक सौ इकसठवां। फ्रेंड्स, एक सौ इकसठवां स्थान प्राप्त हुआ है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में। जितने भी हम इंडेक्स पढ़ेंगे उसमें तीन चीज़ कॉमन रहेंगे दोस्तों, कि भारत की पोजीशन कौन सी है, रिपोर्ट को जारी कौन करता है, ठीक है, और दोस्तों पहला स्थान किस देश का है, ठीक है, तो ये तीनों चीज़ कॉमन है और हर क्वेश्चन में दोस्तों हम इसे पढ़ेंगे। तो बात करें कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक को कौन जारी करता है, तो इसे दोस्तों विदाउट बॉर्डर्स जारी करता है, जो कि पेरिस में स्थित है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में पहला स्थान जो है तो वह आपका नॉर्वे देश का है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बताइएगा दोस्तों कि विश्व की आर्थिक स्वतंत्रता 2021 के वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार भारत का 165 देश में कौन सा स्थान रहा? सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी 87। तो दोस्तों सत्तासीवां स्थान है भारत का। वही बात करें दोस्तों कि इसमें पहला स्थान किस देश का है, तो दोस्तों शुरू की तीन पोजीशन पर कौन कोई सा भी देश नहीं आया है, ठीक है, और जो टॉप थ्री देश हैं तो उसमें सिंगापुर, हांगकांग और स्विट्जरलैंड देश हैं। इसे जारी करता है दोस्तों फ्रेजर इंस्टीट्यूट कनाडा, ठीक है। अगला प्रश्न है, ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2023 में क्रिप्टो को ज़मीनी स्तर पर अपने अपनाने में भारत एक सौ चौवन देश की सूची में किस स्थान पर रहा? सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए प्रथम। तो प्रथम स्थान पर है भारत। इसे जारी करता है दोस्तों चेनालिसिस, ठीक है, एक चेनालिस इंस्टीट्यूट है दोस्तों, उसके द्वारा जारी किया जाता है। अगला प्रश्न है कि वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023 में भारत की रैंक कौन सी है? दोस्तों ये इंडेक्स जो है ये काफ़ी कॉमन इंडेक्स है, क्योंकि काफ़ी एग्जामों में दोस्तों ये पूछा जाता है। तो वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023 में भारत की जो रैंक रही है तो वह 40वीं रैंक है। सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। इसमें पहला स्थान है दोस्तों स्विट्जरलैंड का और इसे जारी करता है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन।
अगला प्रश्न है कि वैश्विक प्रतिभा रैंकिंग 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो फ्रेंड्स, ग्लोबल टैलेंट रैंकिंग, इसमें भारत की पोजीशन है 52। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। वहीं बात करें कि इसमें पहला स्थान किस देश का है, तो पहला स्थान है स्विट्जरलैंड का। इसे जारी करता है international institute for management development. छठा क्वेश्चन है, वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत का स्थान कौन सा है? तो वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत की जो दोस्तों पोजीशन है तो वह 126वीं पोजीशन है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। तो याद रखिएगा कि विश्व शांति सूचकांक 2023 में भारत का स्थान 126वां है। इसमें पहला स्थान है दोस्तों आइसलैंड का, और अंतिम स्थान की बात करें तो अंतिम स्थान है अफगानिस्तान का। और इस इंडेक्स को जारी करता है institute for economics and peace, जो कि दोस्तों न्यूयॉर्क में स्थित है। अगला प्रश्न है कि वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2023 में पहली रैंक किस देश की है? तो वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2023 में पहली रैंक है दोस्तों डेनमार्क की। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। भारत की दोस्तों इसमें 40वीं रैंक है, ठीक है। इसे जारी करता है इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट, जो कि दोस्तों स्विट्जरलैंड में स्थित है। आठवां प्रश्न है कि वैश्विक लैंगिक अंतर सूचकांक 2023 में भारत की रैंक कौन सी है? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, एक सौ सत्ताईसवीं। एक सौ सत्ताईसवीं रैंक है दोस्तों वैश्विक लैंगिक अंतर सूचकांक 2023 में, ठीक है। इसमें दोस्तों जो पहला स्थान है तो वह आइसलैंड का है और इसे दोस्तों जारी करता है विश्व आर्थिक मंच। नवा प्रश्न है कि विश्व खुशहाली सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, छब्बीसवें। तो फ्रेंड्स, विश्व खुशहाली सूचकांक 2023 में भारत की जो रैंक है तो वह 126वीं है। इसमें पहली रैंक दोस्तों फिनलैंड की है, ठीक है, और अंतिम जो रैंक है तो वह अफगानिस्तान देश की है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि 2023 में जारी US news and world report के सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग में भारत का कौन सा स्थान है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, तीसवां स्थान। तो ऑप्शन ए दोस्तों सही है, पहला स्थान है दोस्तों स्विट्जरलैंड का।
ग्यारहवां प्रश्न है कि चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत का स्थान कौन सा है? तो चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत का स्थान है दोस्तों 108वां। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। इसमें पहला स्थान है डेनमार्क देश का और इसे जारी करता है दोस्तों विंडम इंस्टीट्यूट। ठीक है, तो याद रखिएगा कि पहला स्थान किस देश का है? डेनमार्क, और इस इंडेक्स को जारी करता है दोस्तों विंडम इंस्टीट्यूट। बारहवां प्रश्न है कि freedom in the world index 2023 के अनुसार विश्व के सबसे कम आज़ाद देश का दर्जा किसे मिला है? सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए तिब्बत को। तो तिब्बत को दोस्तों सबसे कम आज़ाद देश का दर्जा मिला है। इस रिपोर्ट को जारी किया है freedom in the world index 2023। ठीक है, तो याद रखिएगा भारत की जो इसमें पोजीशन है इसमें दोस्तों छियासठवां स्थान है भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 के अनुसार भारत आतंकवाद से प्रभावित देशों की सूची में किस स्थान पर रहा है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी तेरहवें। तो तेरहवें स्थान पर है दोस्तों वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में। याद रखिएगा पहला स्थान है अफगानिस्तान का, मतलब पूरे विश्व में दोस्तों सर्वाधिक जो आतंकवाद से प्रभावित देश है तो वह अफगानिस्तान देश है। चौदहवां प्रश्न है कि जलवायु प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए आठवां स्थान। ठीक है, और इसमें जो पहला स्थान है तो वह डेनमार्क का है। याद रखिएगा कि जलवायु प्रदर्शन सूचकांक 2023 में पहला स्थान किस देश का है? तो डेनमार्क देश का है। अगला प्रश्न है कि स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में कौन सा शहर पहले स्थान पर है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी इंदौर। इंदौर दोस्त जो दोस्तों शहर है तो वह स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट 2023 में सबसे स्वच्छ शहर है। अगला प्रश्न है कि जल संरक्षण सूचकांक 2023 में भारत की रैंक कौन सी है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी 67। तो जल संचरण, यहाँ पर संचरण है याद रखिएगा। ठीक है, जल संचरण सूचकांक 2023 में भारत की रैंक 67 है। अगला प्रश्न है कि association for democratic reforms report के अनुसार सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामलों में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? मतलब दोस्तों किसी भी राज्य में आपराधिक मामले, मतलब आपराधिक मामले किन सांसदों पर जारी हैं ये हमें बताना है। तो केरल राज्य में दोस्तों सर्वाधिक सांसदों पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। अगला प्रश्न है Times Higher Education World University Ranking 2023 में कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष पर है? सही आंसर रहेगा friends option C Oxford University. Oxford University जो है दोस्तों तो वह Times Higher Education World University Ranking 2023 में शीर्ष स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि पासपोर्ट इंडेक्स 2023 क्वार्टर टू कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो पासपोर्ट इंडेक्स 2023 क्वार्टर टू में शीर्ष स्थान पर रहा है दोस्तों आपका सिंगापुर देश। ठीक है, तो सही आंसर है हमारा ऑप्शन ए। अगर क्वार्टर वन की बात करें तो कि पासवर्ड पासपोर्ट इंडेक्स 2023 क्वार्टर वन में कौन सा देश शीर्ष पर है, तो उसमें दोस्तों जापान देश शीर्ष पर है। अगला प्रश्न है कि ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 के अनुसार दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेना किस देश के पास है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी अमेरिका। अमेरिका देश के पास दोस्तों सबसे शक्तिशाली सेना है, याद रखिएगा। इस रिपोर्ट को जारी करता है दोस्तों ग्लोबल फायर, ठीक है, और इस इंडेक्स को बोलते हैं ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023। अगर इसमें ही बात करें कि भारत का स्थान कौन सा है तो इसमें चौथा स्थान भारत का है। सबसे कम शक्तिशाली जो सेना है तो वह भूटान देश की है, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि वैश्विक लिवेबिलिटी सूचकांक 2023 में दुनिया के सबसे अधिक रहने योग्य शहरों की सूची में कौन सा देश शीर्ष पर है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी वियना। वियना देश दोस्तों विश्व में सर्वाधिक रहने योग्य शहरों की सूची में प्रथम स्थान पर है। ठीक है, वियना किसकी राजधानी है आप कमेंट करके बताइएगा। इस इंडेक्स को जारी करता है दोस्तों इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट, जो कि लंदन में स्थित है। अगला प्रश्न है, बेहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी के मामले में दक्षिण दक्षिण एशियाई देशों की सूची में भारत किस स्थान पर है? राइट आंसर रहेगा इसमें जो भारत का स्थान है दोस्तों तो वह सिक्स्थ पोजीशन है, याद रखिएगा, ऑप्शन में नहीं है। ठीक है, तो ऑप्शन में आप इंक्लूड कर लेगा कि बेहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी के मामले में दक्षिण एशियाई देशों की सूची में भारत का जो स्थान है तो वह छठा स्थान है। ठीक है, वहीं बात करें कि जो पहला स्थान है दोस्तों तो वह भूटान देश का है। अगला प्रश्न है कि सामुदायिक भावना सूचकांक 2023 के अनुसार दुनिया के सबसे फ्रेंडली शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष पर है? सही आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए टोरंटो। ठीक है, जो टोरंटो शहर है दोस्तों तो यह सबसे फ्रेंडली शहरों की सूची में शीर्ष स्थान पर है। इस सूचकांक को बोलते हैं दोस्तों सामुदायिक भावना सूचकांक। ठीक है, अगला प्रश्न है कि पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2023 में पहली रैंक किस देश की है? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए डेनमार्क। डेनमार्क देश का स्थान पहला है पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2023 में। इसमें दोस्तों 180 देश शामिल हैं इस इंडेक्स में। अगर आपसे भारत की रैंक पूछी जाए तो दोस्तों नीचे से पहली है, मतलब भारत की जो पोजीशन है तो वह दोस्तों 180 भी है। ठीक है, इसे जारी करता है येल यूनिवर्सिटी और दोस्तों कोलंबिया यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ शहर पुरस्कार किसे मिला है? सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी इंदौर। इंदौर शहर को दोस्तों राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ शहर पुरस्कार प्राप्त हुआ है। छब्बीसवां प्रश्न है कि अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2022 नामक रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक बाघों की संख्या वाला राज्य है। सही आंसर रहेगा फ्रेंड्स मध्य प्रदेश, जिसे दोस्तों टाइगर स्टेट बोलते हैं। तो सर्वाधिक जो बाघ हैं तो वह मध्य प्रदेश राज्य में है। उसके बाद दोस्तों सेकंड स्थान पर है कर्नाटक, ठीक है, और तीसरे स्थान पर है दोस्तों उत्तराखंड। ठीक है, अगला प्रश्न है कि नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2023 में शीर्ष राज्य कौन सा है? सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य दोस्तों नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 में शीर्ष स्थान पर है। पहाड़ी राज्यों में बात करें तो पहाड़ी राज्यों में दोस्तों शीर्ष स्थान पर उत्तराखंड राज्य है। छोटे राज्यों में दोस्तों गोवा राज्य है। बात करें कि केंद्र शासित प्रदेशों में पहले स्थान पर कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है तो वह दोस्तों जम्मू कश्मीर है। अगला प्रश्न है कि the state of world population report 2023 के अनुसार चीन को पछाड़कर दुनिया का सर्वाधिक आबादी वाला देश कौन बना है? सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी भारत। भारत दोस्तों चीन को आबादी के मामले में पछाड़कर पहले स्थान पर पहुंचा है। विश्व में सर्वाधिक जो जनसंख्या है तो वह दोस्तों भारत देश में है। अब चीन दोस्तों दूसरे स्थान पर है। अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत की स्थिति क्या है? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए बयालीस। तो बयालीसवां स्थान है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में। बात करें कि पहला स्थान किस देश का है तो पहला स्थान अमेरिका और दूसरा स्थान दोस्तों यूनाइटेड किंगडम का है। इस इंडेक्स को जारी करता है यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स जो कि अमेरिका में स्थित है। अगला प्रश्न रहेगा कि अगस्त 2023 में आईक्यू एयर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष पर है? सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी जकार्ता। जकार्ता शहर दोस्तों सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में पहले स्थान पर है। यह इंडेक्स जारी किया गया था अगस्त 2023 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट 2023 में कौन सा शहर पहले स्थान पर है? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन बी सिलिकॉन वैली, जो कि दोस्तों यूएस में स्थित है। भारत का बेंगलोर जो है दोस्तों तो यह तीसरे स्थान पर है। याद रखिएगा कि ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट 2023 में सिलिकॉन वैली जो कि दोस्तों अमेरिका में स्थित है, ठीक है, यह है पहले स्थान पर है। भारत की सिलिकॉन वैली किसे बोलते हैं आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगला प्रश्न है कि 2023 में सिपरी द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार किस देश के पास सबसे अधिक परमाणु हथियार हैं? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए रूस। ठीक है, रूस देश के पास दोस्तों सर्वाधिक परमाणु हथियार हैं। इस रिपोर्ट को जारी करता है सिपरी। ठीक है, वहीं बात करें कि दूसरे स्थान पर कौन सा देश है? अमेरिका। भारत के पास जो दोस्तों परमाणु हथियार हैं तो वह कुल एक सौ चौंसठ हैं। रूस के पास जो है दोस्तों तो वह चौवालीस सौ एट्टी नाइन। ठीक है, तो फोर फोर एट नाइन परमाणु हथियार हैं रूस के पास। ठीक है, अमेरिका के पास है दोस्तों थ्री सेवन जीरो एट। ठीक है, और भारत के पास हैं एक सौ चौंसठ। ठीक है, तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर है? तो राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए अड़तीसवें स्थान पर। लॉजिस्टिक इंडेक्स जो लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक है 2023 का, इसमें भारत की पोजीशन अड़तीसवीं है। ठीक है, तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। वहीं बात करें कि पहला स्थान किसका है तो सिंगापुर का है। इसे जारी करता है दोस्तों विश्व बैंक। अगला प्रश्न है कि स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण 11 के तहत भारत में किस राज्य के 100% गांवों को खुले में शौच मुक्त ओडीएफ प्लस घोषित किया गया? राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए तमिलनाडु। ठीक है, तमिल ओ सॉरी तेलंगाना। तेलंगाना जो राज्य है दोस्तों तो इसे 100% गांव को खुले में शौच मुक्त घोषित किया गया है। वहीं बात करें कि दूसरा स्थान किसका है तो कर्नाटक का है, ठीक है। और दोस्तों तीसरा स्थान तमिलनाडु राज्य का है। इसे जारी करता है जल शक्ति मंत्रालय। अगला प्रश्न है कि नीति आयोग के वार्षिक स्वास्थ्य सूचकांक 2020-21 में बड़े राज्यों की श्रेणी में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी केरल राज्य। केरल राज्य दोस्तों नीति आयोग के वार्षिक स्वास्थ्य सूचकांक 2020-21 में बड़े राज्यों की श्रेणी में पहला स्थान है। ठीक है, ये थे दोस्तों हमारे सभी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड इंडेक्स जो आपकी परीक्षा में सीधे देखने को मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों एग्जाम में एक या दो इंडेक्स पूछे ही जाते हैं, चाहे वह आपका सेंट्रल लेवल का एग्जाम हो या फिर स्टेट लेवल का एग्जाम। जो आपका दिल्ली पुलिस का एग्जाम आ रहा है दोस्तों, और जो उत्तराखंड में आर ओ, ए आर ओ और अधिशासी अधिकारी के एग्जाम होने हैं, उसके लिए ये क्लास इंपॉर्टेंट है। आपने पूरी क्लास देखी, उसके लिए आपका धन्यवाद दोस्तों। ठीक है, इस क्लास को आप अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। ठीक है, और फ्रेंड्स कमेंट करके बताइएगा कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। I hope आपको पसंद आई होगी। ठीक है, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज का आपका होमवर्क रहेगा जिसका आंसर हमेशा की तरह दोस्तों कमेंट करके बताना होगा। तो क्वेश्चन है कि वर्तमान में केंद्रीय रक्षा मंत्री कौन है? ठीक है, तो अमित शाह, राजनाथ सिंह, धर्मेंद्र प्रधान, अश्विनी वैष्णव। तो कमेंट करके दोस्तों जरूर इसका आंसर आपको बताना है। ठीक है, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना है करंट से रिलेटेड आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिएगा मिलते हैं अगली क्लास के साथ, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।